Good evening friends, this is Anil and welcome to SUN 7H। दोस्तों बहुत बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है दोस्तों, सक्षमता परीक्षा को लेकर के पूरी गाइडलाइन जारी कर दिया गया है दोस्तों। आइए इस वीडियो में देखते हैं, आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप न करें। सक्षमता परीक्षा से संबंधित पूरी अपडेट आपको इस वीडियो में मिलेगी दोस्तों। आप देख रहे हैं कि बिहार विद्यालय विशिष्ट शिक्षक नियमावली 2023 के नियम 4 के परिप्रेक्ष्य में स्थानीय निकाय शिक्षकों के सक्षमता परीक्षा हेतु ये गाइडलाइंस जारी कर दिया गया है दोस्तों। यहाँ पे देखिए संरचना जो होगा वो सक्षमता परीक्षा के प्रश्न जो होंगे वो बहुविकल्पीय होंगे, मतलब ऑप्शंस वाले प्रश्न होंगे दोस्तों। एक प्रश्न के चार ऑप्शंस होंगे, प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा और नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा दोस्तों। ठीक है, ये बहुत बड़ा अपडेट है कि जो सक्षमता परीक्षा लिया जाएगा दोस्तों उसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं रखा गया है। अब देखिए परीक्षा का जो विषय होगा और इम्पोर्टेंट डेट भी दे दिया गया है दोस्तों कि किस किस डेट में आपका एग्जाम होने वाला है। देखिए परीक्षा का जो विषय होगा वो राज्य के प्राथमिक, मध्य, माध्यमिक, उच्च माध्यमिक कक्षाओं के लिए निर्धारित पाठ्यक्रम के अनुसार पढ़ाए जाने वाले सभी विषय दोस्तों, ये आपका परीक्षा का विषय होगा। पाठ्यक्रम देख लीजिए, बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित टी आर ई वन और टी आर ई टू के लिए निर्धारित जो पाठ्यक्रम था, जो आप सिलेबस की बात करते हैं दोस्तों कि आखिर एग्जाम में प्रश्न कहाँ से होंगे, क्या सिलेबस होगा, तो देख लीजिए बीपीएससी द्वारा जो टी आर ई वन और टी आर ई टू के लिए जो पाठ्यक्रम था दोस्तों, जो सिलेबस था दोस्तों, वही सिलेबस इसका भी होगा। ठीक है ना। प्रश्न पत्र पैटर्न देख लीजिए, सक्षमता परीक्षा में 150 वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे, जबकि टीआरई जो एग्ज़ाम हुआ था दोस्तों, टीआरई वन या टीआरई टू, उसमें मेन जो क्वेश्चन थे वो आपके 120 प्रश्न ही थे, लेकिन यहाँ पे आपको सक्षमता परीक्षा में 150 वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे। नेक्स्ट देख लीजिए यहाँ पे कि स्थानीय निकायों द्वारा राज्य के प्राथमिक, मध्य, माध्यमिक, उच्च माध्यमिक विद्यालय में नियुक्त एवं कार्यरत शिक्षक या पुस्तकालय अध्यक्ष जो होंगे वो आपका ये एग्जाम को देंगे दोस्तों। ठीक है, परीक्षा शुल्क यहाँ पे ग्यारह सौ रुपया, सभी कोटि के अभ्यर्थियों को परीक्षा शुल्क ग्यारह सौ रुपया देना होगा दोस्तों। ग्यारह सौ रुपया परीक्षा शुल्क लिया जा रहा है। परीक्षा अवधि देख लीजिए, सक्षमता परीक्षा जो होगा वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगी और जिसकी अवधि दो घंटे तीस मिनट की होगी दोस्तों। कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा और ये जो समय होगा वो ढाई घंटा का समय दिया जाएगा। देख लीजिए क्या उत्तीर्णांक होंगे। सामान्य प्रशासन विभाग के संकल्प संख्या तेईस चौहत्तर दिनांक सोलह सात दो हज़ार सात के अनुरूप सक्षमता परीक्षा का उत्तीर्णांक सामान्य वर्ग जो होगा दो तो उसको एक चालीस प्रतिशत मार्क्स लाना होगा। वहीं जो पिछड़ा वर्ग होंगे उन लोगों को thirty six point five percent marks लाना होगा। पिछड़ा वर्ग एनेक्सचर वन के को थर्टी फोर परसेंट, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के कैंडिडेट को थर्टी टू परसेंट, दिव्यांग को थर्टी टू परसेंट और महिला को थर्टी टू परसेंट मार्क्स लाना होगा एक सौ पचास का दोस्तों, ठीक है। आपके जो पूर्णांक हैं वो 150 होंगे और 150 में आपको इतना प्रतिशत मार्क्स लेकर के आना होगा। जैसे जो सामान्य वर्ग के कैंडिडेट हैं दोस्तों उनका 40 प्रतिशत है तो 150 का आप 40 प्रतिशत निकाल लीजिए, ठीक है ना। तो ये आपका आ गया कितना, 60। तो 60 नंबर लाइएगा तो आप पास हो जाइएगा। वहीं नेक्स्ट देख लीजिए जो प्रमाण पत्र दिया जाएगा वो सक्षमता परीक्षा उत्तीर्ण सभी अभ्यर्थियों को बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा उत्तीर्णता प्रमाण पत्र निर्गत किया जाएगा, जिस पर परीक्षा नियंत्रक बिहार विद्यालय परीक्षा समिति का कंप्यूटर जनित हस्ताक्षर होगा। और समय सारणी देख लीजिए, समय सारणी जो होगी वो विज्ञापन का प्रकाशन होगा 26 जनवरी 2024 गणतंत्र दिवस के अवसर पे दोस्तों। ऑनलाइन आवेदन प्राप्ति की तिथि 1 फरवरी से लेकर के 15 फरवरी तक, देख लीजिए 26 जनवरी को इसका एडवर्टाइजमेंट आ जाएगा। 1 फरवरी से लेकर के 15 फरवरी तक यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। शिक्षक अभ्यर्थी द्वारा एडमिट कार्ड डाउनलोड जो होगा वो 5 फरवरी से लेकर के 16 फरवरी तक, मतलब 15 फरवरी तक आपको ऑनलाइन करना है और एडमिट कार्ड आपको 5 तारीख से ही मिलने लगेगा, ठीक है ना। एक तारीख से स्टार्ट है, 15 तक फॉर्म होगा और 5 तारीख से ही आपको अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड किए गए एडमिट कार्ड को जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना द्वारा वेतन भुगतान पंजी से सत्यापित कर भौतिक हस्ताक्षर के उपरांत अपलोड करना होगा 6 फरवरी से लेकर के 16 फरवरी 2024 तक दोस्तों, ठीक है। ऑनलाइन परीक्षा की जो तिथि होगी वो 26 फरवरी से 13 मार्च तक होगा। जैसा कि आपको मालूम है कि जो एग्ज़ाम होगा वो सीबीटी है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, ऑनलाइन होगा और ये 26 तारीख से लेकर के 13 मार्च तक चलेगा। विशेष अनुदेश में लिखा गया है कि परीक्षा फॉर्म प्रपत्र विभागीय अनुमोदन उपरांत जारी किया जाएगा। शिक्षक अभ्यर्थी द्वारा सक्षमता परीक्षा हेतु आवेदन पत्र बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के पोर्टल पर ऑनलाइन भरा जाएगा। परीक्षा फॉर्म भरते समय शिक्षक अभ्यर्थी द्वारा खासकर पिता और पति का नाम, जन्म तिथि, जन्मदान की तिथि इत्यादि सही भरा गया है या नहीं मिलान करने के उपरांत सबमिट किया जाएगा। शिक्षक अभ्यर्थी द्वारा परीक्षा फॉर्म भरते समय आधार कार्ड, मैट्रिक का प्रमाण पत्र, टेट, सी टेट, एस टेट उत्तीर्णता प्रमाण पत्र, प्रशैक्षणिक तथा शैक्षणिक प्रमाण पत्र एवं नियोजन इकाई द्वारा जारी नियुक्ति पत्र अपलोड करना होगा। परीक्षा फॉर्म भरते समय शिक्षक अभ्यर्थियों को तीन जिलों का विकल्प देना अनिवार्य होगा। दोस्तों देख लीजिए, यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है कि तीन जिले का विकल्प देना है परीक्षा फॉर्म फिल करते समय। जिला का आवंटन बिहार विद्यालय परीक्षा समिति एवं विद्यालय का आवंटन विभाग द्वारा किया जाएगा। देख लीजिए, जैसा कि आप देखें बीपीएससी का एग्जाम हुआ टीआरई वन और टीआरई टू, वहाँ पे जो जिला का आवंटन था दोस्तों वो बीपीएससी की तरफ से किया गया। वैसे ही यहाँ पे जिला का आवंटन बीएसईबी की तरफ से होगा और विद्यालय का आवंटन शिक्षा विभाग द्वारा किया जाएगा। शिक्षक अभ्यर्थी द्वारा भरे गए आवेदन सबमिट करने के उपरांत संबंधित जिला के जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना के लॉगिन में जाएगा। तत्पश्चात जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना द्वारा जांचोपरांत इसे अंतिम रूप से सबमिट किया जाएगा, जिस पर जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना का डिजिटल सिग्नेचर होगा। दोस्तों ऑनलाइन परीक्षा लेने वाली एजेंसी दो दो मशीन दो महीने के लिए जिला शिक्षा पदाधिकारी को देंगी, ताकि शिक्षक अभ्यर्थी का थंब इम्प्रेशन एवं आइरिस रिकॉग्निशन दोस्तों आँख की पुतली का सत्यापन लिया जा सकेगा। एडमिट कार्ड में क्यूआर कोड एवं बार कोड अंकित होगा। देख लीजिए, क्यूआर कोड बार कोड अंकित होगा। प्रत्येक परीक्षा केंद्र के लिए आवंटित अभ्यर्थियों के सीटिंग अरेंजमेंट में यथासंभव यह ध्यान रखा जाएगा कि एक ही विषय का अभ्यर्थी एक साथ नहीं बैठे। परीक्षा केंद्र पर एडमिट कार्ड पर्यवेक्षक, केंद्र केंद्राधीक्षक का हस्ताक्षर एवं मुहर लगेगा और परीक्षा समाप्ति के बाद मूल एडमिट कार्ड शिक्षक अभ्यर्थी द्वारा संबंधित जिला के जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना को समर्पित किया जाएगा। इस दौरान जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना द्वारा शिक्षक अभ्यर्थी का थंब इम्प्रेशन एवं आइरिस रिकॉग्निशन का मिलान भी किया जाएगा दोस्तों। और सक्षमता परीक्षा की संपूर्ण प्रक्रिया के दौरान सभी शिक्षक अभ्यर्थी का तीन बार थंब इम्प्रेशन एवं आइरिस रिकॉग्निशन का मिलान किया जाएगा। एक बार परीक्षा केंद्र पर, दूसरी बार काउंसलिंग के समय एवं तीसरी बार विद्यालय योगदान के समय दोस्तों। मूल एडमिट कार्ड गुम होने की स्थिति में शिक्षक अभ्यर्थी को दोबारा सक्षमता परीक्षा देना होगा। देख लीजिए, वैसे शिक्षक अभ्यर्थी जिन्हें सक्षमता परीक्षा देना है, ऑनलाइन से संबंधित प्रैक्टिस नज़दीकी प्राथमिक शिक्षक प्रशिक्षण संस्थान, जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान, शिक्षण प्रशिक्षण महाविद्यालय में संध्या साढ़े सात बजे से साढ़े नौ बजे तक कर सकते हैं।
सक्षमता परीक्षा उत्तीर्णता के पश्चात सभी उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को विद्यालय आवंटन के पूर्व काउंसलिंग होगा, जिसमें उनके प्रमाण पत्रों की जांच की जाएगी तथा थंब इम्प्रेशन एवं आइरिस रिकॉग्निशन का भी मिलान किया जाएगा दोस्तों। तो ये महत्वपूर्ण गाइडलाइंस थी दोस्तों आपकी सक्षमता परीक्षा को लेकर के, जिसमें महत्वपूर्ण है देख लीजिए 150 वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे और जो पास करने के लिए ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। इतना आपको लाना ज़रूरी है। और जो <clears throat> एग्ज़ाम होगा वो आप देख लीजिए 26 फरवरी से लेकर के 23 मार्च 2024 तक होगा दोस्तों। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सबसे मैंने इसके साथ बने रहे, धन्यवाद।